हलो एन वेलकम बैक टू बैंकोपीडिया फ्रेंड्स रात के नौ बज गया है और हम प्री लेवल पजल के साथ रेडी हैं आज का पजल थोड़ा डिफरेंट है फ्लोर बेस्ट प्लस फ्लैट वाले पजल है नया टाप का पजल है इस टाप का पजल हमने अभी तक सौल नहीं क किया है इसका हिंदी वर्जन यह रहा आप एक बार हिंदी को देख लिजे और इसको टैली कर लिजेगा इंग्लिस वाले से क्योंकि इसको मैंने गूगल ट्रांसलेटर से ट्रांसलेट किया है जैसा है कि आपको पता है तो कुछ गढ़बडी हो सकती है तो एक बार प्लीज ट्रांसलेट कर लिजेगा उसके बाद इसको अटेम्ट करिएगा नहीं तो आप सकते हैं और यह रहा हमारा इंगलिस वर्जन इसको एक बार आप फटा-फट से देख लिजेए वीडियो को पाउस करिए और एक बार खुद से ट्राई करिए फिर हम लोग साथ नमिल करेंग और क्या आप मुझसे जल्दी सॉल्ट किया है या मुझसे ज़्यादा टाइम लगा है और क्या आपका इंसर सही है ठीक है तो अब हम इसको पढ़ते हैं यहां पर कहा भी है इन फो यह समस्क्यादा टीक कर लेंगे और अपना लेते हैं इसको ओर बनाटें कैसा बने है यह लिए चार फ्लोर है फ्लोर था हमन इसे पासरे का सब्सक्राइब पिलाए बहर फ्लैट यह उटमतीं है on each of the floor and are right to the left of the floor respectively flat number one of floor number two is exactly above the flat number one of floor number one and so on मतलब flat number one इदर होगा one two three right में कह रहा है left to right है तो one two three ऐसे flat होंगे और यह हम अपना दो case बना लेते हैं एक तो यह हो गया एक और case बना लेते हैं flat number one two three दो case हम हमेशा से बनाते हैं तो इस बार भी दो case बना के चलेंगे तो यह आपके हो गया तीन फ्लोर यह आपका हो गया छे फ्लोर यह आपका हो गया नाइन फ्लोर और यह आपका होगया 12 फ्लोर 12 फ्लोर हैं 10 परसन हैं 2 फ्लोर वैकेंट होने होला है ठीक है यह हमने बना लिए आप कोश्चन्स को पढ़ेंगे और डाटा को नोट करेंगे M stay on flat number 1 of the floor just below the floor on which B stay तो B जिस भी फ्लोर पे होगा उसके just नीचे वाले फ्लोर पे M आएगा बट flat number 1 पे आएगा flat number 1 पे इसका fix दिया है B का flat हमें fix नहीं दिया है बट B जिस भी फ्लोर पे जाएगा उसके just नीचे वाले फ्लोर पे आपका M आएगा यह हमें दिया हुआ है आगे पढ़ते हैं the flat number 2 और floor number 2 is empty तो second floor का second flat empty है तो second floor का second flat यह हो गया यह आपका empty है दोनों case में इसको empty कर देते हैं यह empty हो गया आगे पढ़ेंगे अब B stay on flat number 2 on one of the floor B जो है flat number 2 पे जाएगा किसी floor के flat number 2 पे जाएगा अब यह data मिलते ही अब देखे friends यह data मिलते ही flat number 2 B का fix हो गया B का flat number 2 fix है और उसके just नीचे वाले 4 floor पे M आएगा flat number 1 पे ठीक तो B तो यहाँ आ नहीं सकता first floor पे नहीं आ सकता third floor पे third floor पे B आ सकता है और आपका first floor पे B आ सकता है आ सकता है तो एक बार first floor पे B को बिणा जाते है B अगर यहाँ आ गया fourth floor पे sorry B अगर यहाँ आ गया तो M को यहाँ न पड़ेगा इसके just नीचे वाले floor पे first flat पे ठीक है और second case में B यहाँ सकता है और M आएगा यहाँ पे आएगा यह दो case बन गया यह इस data को हम राप कर देते हैं इस data को हमने use कर लिया यह दो floor हमने दोनों को बिठा दिया B और M को आगे पढ़ते हैं D stay on flat number 2 D जो है flat number 2 पे आएगा D आएगा flat number 2 पे आगे पढ़ेंगे C stay on flat number 3 of same floor on which M stay ठीक है तो C जो है flat number 3 पे जाएगा और same floor जिस पे M है M यहाँ है तो C कहा जाएगा C आएगा यहाँ पे M यहाँ है तो C आएगा यहाँ पे ठीक है यह हो गया आगे पढ़ेंगे flat to the right of B is empty B के right में जो flat है वो empty है तो B के right में यह flat है यह हो गया आपका empty B के right में यह flat है यह भी हो गया empty ठीक है आगे पढ़ेंगे दो floor empty होने थे दो floor हो गया flat on which A stay is below the flat of B such that no one lives between them A का जो flat है वो B के नीचे है flat on which A stay is below the flat of B such that no one lives between them तो B के जस्त नीचे A है तो A यहां पे आएगा आपका A case में और इस case में A यहां पे आएगा आएगा उसके नीचे है और उनके बीच में कोई नहीं रहता है यहां उसके नीचे आएगा इसके बीच में कोई नहीं है यहां इसके नीचे आएगा अगर यह empty है तो तीन empty हो जाएंगे बट दो ही vacant होना चाहिए तीन vacant तो possible नहीं है दो ही vacant होना चाहिए तो यह case आपका क्या हो जाएगा यह case आपका हो जाएगा गलत तो यह सिर्फ first case जो हमारा है वही सही जाएगा second case हमारा हो गया गलत ठीक है आगे पढ़ेंगे Q stay on flat to the right of D Q जो है Q जो है D के right में बैठेगा अब D का flat number 2 हमें fix दिया हुआ है और flat number 2 सिर्फ यही एक बच रहा है तो यहाँ D को मिठलते हैं और D के right में किसको कर आए D के right में को आएगा Q आएगा तो Q D के right पर यही हुआ Q यहाँ आ गया यह भी बैठ इया इसका भी हमने use कर लिया ठीक आगे पढ़ते हैं O and E stay on the same floor O और E एकी floor पर आएंगे तो O और E देखें यहाँ पर तो आ नहीं सकते हैं यहाँ भी नहीं आ सकते हैं थर्ड फ्लोर पर भी नहीं आ सकते हैं सेकंड फ्लोर ही सिर्फ बचा जहां O और E आ सकते हैं लेकिन कौन कहा होगा मैं नहीं पता O और E को हम यहाँ बिठा देते हैं O E O E ठीक आगे पढ़ते हैं C and O do not share same flat number C और E एकी flat same flat number share नहीं करेंगे दिखें तो C का flat number 3 है तो O का flat number 3 ही नहीं हो सकता तो यहाँ कौन आएगा E आएगा यहाँ पर O आएगा यह अगले लाइन में clear हो गया तो हम इसको रख करके सही सही अपना बिठा देते हैं यहाँ पर आपका हो जाएगा E यहाँ पर आएगा आएगा आपका O आगे पढ़ेंगे P does not stay on top floor पी कले दो ही जगों बचा है यही आपका एंसर है अपने एंसर से टैली कर लिजिए बहुत यह easy question था प्री लेवल का था बट आ सकता है यह प्री में और नया type of question था कैसे इसको solve करना है यह आपको समझ में आया होगा क्या approach इस question में लगाना है यह आपको समझ में आया होगा I hope वीडियो अच्छी लगी परजल अच्छा लगा मिलते हैं फिर कल रात को 9 वजे तब तक दिये bye thank you friends